इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Chapter 11 class 1 की इंग्लिश Wonderful Weather. ठीक है, इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Weather के बारे में। ये एक poem है क्लास 1। सो चलिए इसको हम स्टार्ट करते हैं और आप ध्यान से सुनोगे बाबू, आपको सारा कुछ समझ में आ जाएगा इसमें। ठीक है, क्या बोला जा रहा है। तो ये एक poem है जो कि हमको Weather के बारे में बताता है। Weather जो हमेशा चेंज होते रहता है। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पर पहले देखते हैं इस चीज़ के बारे में, इस पैराग्राफ को हम लोग देख लेते हैं कि इसमें क्या बोल रहा है। देखो, एक बॉय है, वो क्या करता है कि आ, बताता है कि I like to watch the way the wind can spin a weather vane. अब हम लोग पहले Weather वैन के बारे में समझ लेते हैं, उसके बाद इसको अच्छे समझेंगे। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, इसी को हम लोग Weather वैन बोलते हैं। और क्यों Weather वैन लगाया जाता है, किस लिए, सारा कुछ आपको बताया जाएगा। तो आप देख पा रहे हो कि ये आपका गोल्डन कलर का है, ठीक है, गोल्डन कलर। और Weather वैन में आपको इस तरीक़ा से फोर डायरेक्शन होते हैं, ठीक है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, आपको पता होगा ये चार डायरेक्शन होते हैं। और Weather वैन इसलिए लगाया जाता है कि कहीं भी छत्ता के ऊपर में लगा दिया जाता है, ऊंचे बिल्डिंग के ऊपर में, इसलिए क्योंकि आपको विंड का जो हवा होता है, जो हवा चलती है, उसका डायरेक्शन बताता है कि वो किस ओर हवा बह रही है। ओके, सपोज़ करो कि अगर इधर से हवा बह रही है, ठीक है, तो तो ये जो है ना, ये वाला जो आपका डायरेक्शन आपको ऐसा बता रहा है, ये वाला इस ओर मुड़ जाएगी, ठीक है, इस ओर मुड़ जाएगी। अब ये वाला जो है ना ऑटोमेटिक फिक्स रहता है, ये अपने जगह पर फिक्स रहेगा। घूमता कौन है, ऊपर में ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये वाला और ये वाला, ये घूमता है, है ना। अब जैसे हवा इधर जाएगी तो ये वाला जस्ट अपोजिट हो जाएगा, इसकी ओर आ जाएगा, ये इधर की ओर आ जाएगा और ये इधर की ओर चला जाएगा। तो अब इधर जाएगा तो अब हम लोग समझ जाएंगे कि हवा साउथ की ओर बह रही है, ठीक है। अभी इधर की ओर है तो हम लोग कह सकते हैं कि ये नॉर्थ की ओर हवा नॉर्थ की ओर बह रही है, ठीक है, साउथ से नॉर्थ की ओर ऐसे कह सकते हैं। तो इसी तरह के जिधर का हवा रहेगा उसी उस डायरेक्शन में ये घूम जाता है। तो इसी को बोल रहा है, एक बॉय है, एक लड़का है जो कि बोल रहा है कि जब आ, विंड होता है, विंडी डे होता है, जिस टाइम हवा चलती रहती है, तो उस टाइम उसको ये देखने में उसको अच्छा लगता है, ठीक है, अच्छा लगता है, ये बता रहा है। तो यहाँ से Weather के बारे में भी डिस्क्राइब कर रहा है कि इस Weather में इसको क्या अच्छा लगता है, तो Weather वैन को देखना अच्छा लगता है कि वो किस तरीक़ा से अपने डायरेक्शन को चेंज करता है। नेक्स्ट पैराग्राफ में चलते हैं हम लोग। I like to wear my big blue boots to splash with in the rain. अब ये क्या बोल रहा है कि अब रैनी सीज़न के बारे में बता रहा है कि रैनी सीज़न के बारे में, रैनी सीज़न बरसात का मौसम को बोलते हैं। तो उस टाइम इसको क्या अच्छा लगता है कि ये बूट्स पहनना, ब्लू कलर का बूट्स पहनना, बूट्स उसको बोलते हैं जो एक शूज़ होता है जो आपको यहाँ तक कवर किए हुए रहता है, ठीक है, पूरा आपका मतलब कि ऊपर तक, जैसे कि आपका ये लेग है तो इस तरीक़ा से ये बूट्स आता है, ठीक है। और ये जो बूट्स होता है ना कि आपको जब बारिश में चलोगे तो आपको ऊपर तक भीगने नहीं देता है, इसीलिए ये बोल रहा है कि हम रैनी सीज़न में बूट्स पहनना पसंद करता है बड़ा सा।
उससे क्या होता है कि बारिश में बाहर जाने में पानी के बीच में अगर वो चलता है तो वहाँ पे भी उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, भीगेगा नहीं, शूज़ उसको बचा लेगा। और प्लस में वो क्या करना चाहता है, स्प्लैश करना चाहता है वाटर में, ऐसा जगह जहाँ पे चारों तरफ इकट्ठा वाटर जमा हुआ हो वहाँ पे उछलना चाहता है, जंप करना चाहता है ब्लू बूट्स पहनकर, ठीक है। तो रैनी सीज़न में ये चीज़ करना उसको पसंद है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, I like to ride my bright red sled on the cold snowy days. अब स्नोई डेज की बात कर रहा है, that is winter season, ठीक है। विंटर सीजन, विंटर सीजन में बेसिकली ठंड होता है और कहीं कहीं बर्फ़ भी गिरे हुए रहता है चारों तरफ। तो अब देखो ये रेनी सीजन में ये इसको क्या पसंद, सॉरी विंटर सीजन में इसको क्या पसंद आता है कि ये जो रेड कलर का आपको दिखाई दे रहा है ना, इसको स्लेड बोला जाता है, ठीक है। ये ये चीज़ होता है जब स्नोई डे, स्नो के जगह पे बर्फ़ में का ऊपर तो पूरा स्लिप करते रहता है, तो ये बिना चक्का का होता है, इसमें व्हील नहीं लगे हुए रहते हैं और इस पर बैठ कर ये स्लाइड करना चाहता है स्नोई डे में, कोल्ड डे में, ठीक है। तो ये भी इसको कहाँ पे इंजॉय करना चाहता है, विंटर डे में ऐसा ये इंजॉय करना चाहता है जहाँ चारों तरफ बर्फ़ हो। तो ये लड़का ये बोल रहा है कि हम स्नो डे में स्लेड, रेड कलर का स्लेड को आ, उस पर बैठ कर राइड करना चाहते हैं, जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पे, ठीक। नेक्स्ट है I like to feel the sun's warm rays when I wade in the ocean's waves. अब यहाँ पे ये ओशंस आपको दिखाई दे रहा है, समुद्र है, समुद्र में जब ये स्विम करेगा, ठीक है, तो स्विम करेगा तो उस टाइम क्या होगा, जब ये समुद्र में नहन तैरेगा, स्विम करेगा, नहलाएगा, अपने आप को नहलाएगा, तो फिर उसके बाद क्या होगा कि जब सन का जो रेज है इस पर जब आएगा तो इसको वार्म होगा, ठीक है। कहने का मतलब ये कि जब ठंड के दिनों में आप लोग ऐसे नहाते हो सन के पास जाकर धूप के धूप में, तो आपको अच्छा फील होता है। उसी तरह से ये चाह रहा है कि हम बारिश हो और सॉरी नहाए इस ये ओशंस में, और नहाने के बाद सन का जो रेज इस पर आए तो इसको वो चीज़ें फील करना चाहता है, तो इसको उस टाइम भी अच्छा फील होगा ऐसे सन का रेज लेने में। तो इस पैराग्राफ को हम लोग देखते हैं, यहाँ पे बोल रहा है कि wind, rain, snow, sun, every kind of weather is wonderful and fun. मतलब जितने तरह का Weather है, ठीक है, चाहे वो विंडी डे हो, रैनी सीज़न हो, स्नोई डे हो, ठीक है, या समर सीज़न हो, तो सभी तरह का Weather जो है, सभी तरह का वंडरफुल है, ब्यूटीफुल है, फ़न है, मतलब कि सभी को ये फील करता है, तो सभी तरह का Weather इसको अच्छा लगता है। तो यहाँ बेसिकली हमको Weather के बारे में ही बता रहा था इस पोएम में, ठीक है। तो कहने का मतलब ये कि आपको यहाँ पे Weather के बारे में बताया गया कि कितने भी summer season, winter season, rainy season, ये सभी Weather को बताया और सभी को डिस्क्राइब किया कि इसको क्या क्या अच्छा लगता है। तो इस पोएम में बेसिकली आपको इसी चीज़ के बारे में समझना था और इसका हम लोग एक्सरसाइज को देख लेते हैं। सो यहाँ पे देखिए ये वर्ड्स टू नो है, Weather when के बारे में, स्लैट के बारे में, ओशंस के बारे में, तो आपको बताया गया है कि ये सारा कुछ हम आपको डिस्क्राइब कर दिए। यहाँ पे देख लेते हैं टिक द करेक्ट ऑप्शन, एक बार में हम आपको बताते हैं। What can wind spin, पूछ रहा है कि हवा हवा के हवा के थ्रू किसको स्पिन करता है हवा के थ्रू, तो ये बेसिकली ये वाला होगा ना इसका आंसर। नेक्स्ट आप चलो यहाँ पे बोल रहा है कि what do people wear to splash in the rain, मतलब कि बारिश में आ, कूदने के लिए, जंप करने के लिए आ, लोग क्या पहनते हैं, तो बेसिकली ये वाला, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बूट बोलते हैं, ठीक। अब यहाँ पे क्या है, what do people ride on the cold snowy day. Snowy day में अगर आप साइकिल को यूज़ करते हो तो क्या हो, चला पाओगे नहीं, वहाँ पे स्लिप कर जाएगा। हम लोग क्या करते हैं वहाँ पे, किस चीज़ को यूज़ करते हैं, स्लैट को यूज़ करते हैं इसको, ठीक है। सो ये वाला आपको खुद से करना बहुत ईजी है। अपोजिट वर्ड आपको आ, इसका फाइंड आउट करना है। जैसे बिग है तो बिग है बड़ा, बड़ा का अपोजिट वर्ड क्या होगा, छोटा होगा, तो बगल में हम लोग क्या लिखेंगे, स्मॉल लिखेंगे। तो इस तरीक़ा से आप ब्राइट का, वार्म का, वंडरफुल का आपको खुद से कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बता रहा है, what kind of weather do you have in your city. आपके सिटी में किस तरह का भी Weather चल रहा है, ठंड का मौसम है या फिर गर्मी का मौसम है या बारिश का मौसम है, तो आप यहाँ पे इस तरीक़ा से स्टार्ट कर सकते हो। It is it is very windy, अगर विंडी डे है तो यहाँ इस तरीक़ा से आप स्टार्ट कर सकते हो, लिख सकते हो कि हमारे, हमारे जो सिटी है, हमारे जो सिटी है इसमें अभी विंडी डे है या फिर बारिश का मौसम है या फिर समर सीज़न है, कुछ भी अगर है उस हिसाब से आप अपने कुछ वर्ड्स में यहाँ पे आपको डिस्क्राइब कर देना है, ठीक है, जो आपको अच्छा लगता है। सो, इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाय, टेक।